Hard hitting vlogs. Hello viewers, भी आज के हमारे वीडियो का टॉपिक है केजरीवाल की पार्टी का नया ऐलान। क्या बीजेपी के बड़े टारगेट की राह हो पाएगी आसान? दोस्तों, अब तक भाजपा और कांग्रेस के बीच सीधा मुकाबला देखने वाले राज्य में अरविंद केजरीवाल की आम आदमी पार्टी ने भी एंट्री मार दी है। पार्टी ने मध्य प्रदेश में सभी सीटों पर विधानसभा चुनाव विधानसभा चुनाव लड़ने का ऐलान किया है। दोस्तों, इस साल के अंत में मध्य प्रदेश में होने जा रहे विधानसभा चुनाव को लेकर हलचल तेज हो गई है। अब तक भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस के बीच सीधा मुकाबला देखने वाले राज्य में अरविंद केजरीवाल की आम आदमी पार्टी ने एंट्री मार दी है। पार्टी ने आगामी चुनाव में सभी 230 सीटों पर चुनाव लड़ने का ऐलान कर दिया है। पार्टी ने इसके लिए सदस्यता अभियान तेज करने के साथ साथ बूथ स्तर पर तक टीमों की तैनाती शुरू कर दी है। पार्टी ने कहा है कि गुजरात, पंजाब और दिल्ली की तरह मध्य प्रदेश में भी पूरे दमखम के साथ चुनाव लड़ा जाएगा। दोस्तों, दिल्ली और पंजाब में सरकार चला रही एक दशक पुरानी पार्टी ने हाल ही में गुजरात में विधानसभा चुनाव में पाँच सीटें जीती हैं। राष्ट्रीय पार्टी होने की शर्त पूरी कर चुकी पार्टी अब 2024 लोकसभा चुनाव से पहले कुछ और राज्यों में दस्तक देने की तैयारी में है, जिसमें मध्य प्रदेश भी शामिल है। पार्टी निकाय चुनावों में कई जगह झाड़ू फेर चुकी है। पिछले साल जुलाई में हुए चुनाव में आम आदमी पार्टी ने सिंगरौली में मेयर का पद, मेयर पद पर कब्जा किया था। तब से ही पार्टी के विधानसभा चुनाव में भी उतरने की संभावना व्यक्त की जा रही थी। अब पार्टी ने आधिकारिक तौर पर इसका ऐलान कर दिया है। दोस्तों, पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव संदीप पाठक ने शनिवार को भोपाल में सदस्य अभियान की शुरुआत करते हुए कहा कि उनकी पार्टी अभी सभी सीटों पर चुनाव लड़ने जा रही है। राज्यसभा सांसद ने कहा कि पार्टी पंजाब, दिल्ली और गुजरात की तरह पूरी ताकत से चुनाव लड़ने जा रही है। उन्होंने कहा कि दिल्ली और पंजाब की तरह मध्य प्रदेश में भी यदि उनकी पार्टी की सरकार बनी तो मुफ्त सुविधाएँ दी जाएंगी। उन्होंने ये भी कहा कि पार्टी से बड़ी संख्या में लोग जुड़े हैं और इसी वजह से सभी संगठन इकाइयाँ भंग किए गए हैं। जल्दी नई टीम का ऐलान किया जाएगा। सही समय पर मुख्यमंत्री उम्मीदवार के नाम का ऐलान भी करने की बात उन्होंने कही। दोस्तों, आम आदमी पार्टी के इस ऐलान के बाद विधानसभा चुनाव के नतीजे पर पड़ने वाले असर को लेकर आकलन शुरू हो गया है। राजनीतिक जानकारों का मानना है कि पार्टी का संगठन मध्य प्रदेश में इतना मजबूत नहीं है कि पार्टी सत्ता हासिल कर सके, लेकिन मुकाबला त्रिकोणीय होने से चुनाव के नतीजों पर आम आदमी पार्टी का असर असर जरूर दिख सकता है। ये किसके पक्ष में और किसके खिलाफ होगा, इस पर भी खूब चर्चा हो रही है। कुछ जानकारों का कहना है कि गुजरात की तरह मध्य प्रदेश में भी भाजपा को फायदा हो सकता है। सत्ता विरोधी वोटों में यदि बंटवारा होता है तो भाजपा की राह आसान हो सकती है। वहीं कुछ का ये भी कहना है कि आम आदमी पार्टी ने जिस तरह हाल के समय में राष्ट्रवाद और हिंदुत्व का दाव खेलना शुरू किया है, इससे पार्टी बीजेपी के भी कुछ वोटर्स को अपनी ओर खींच सकती है।
दोस्तों, भाजपा ने मध्य प्रदेश में अब की बार 200 पार का लक्ष्य तय किया है। ऐसे में सवाल उठता है कि क्या आम आदमी पार्टी एंट्री से भाजपा की राह आसान हो सकती है? कुछ जानकार इस सवाल के जवाब में गुजरात की ओर इशारा करते हैं, जहां पार्टी ने ऐसे ही हालत में रिकॉर्ड जीत हासिल की है। पार्टी को अब तक का सबसे बड़ा बहुमत मिला है। गुजरात में आम आदमी पार्टी को भले ही पाँच सीटों पर जीत मिली, लेकिन पार्टी ने करीब बारह फीसदी वोट बटोर कर वोट शेयर हासिल किया। वहीं कांग्रेस का वोट शेयर घटने के पीछे आम आदमी पार्टी को जिम्मेदार माना गया। क्या गुजरात की तरह मध्य प्रदेश में भी आम आदमी पार्टी की एंट्री से बीजेपी को ही फायदा होगा? इसके सही जवाब के लिए नतीजों का इंतजार करना होगा। लेकिन पार्टी के एक नेता कहते हैं कि देश में वोटर सभी दो धड़ों में बटे हुए हैं, मोदी के पक्ष में या विपक्ष में। जो लोग मोदी और बीजेपी के साथ हैं वो पूरी प्रतिबद्धता के साथ पार्टी के लिए वोट करेंगे। शेष वोट में विपक्षी दलों का बंटवारा है। नाम गोपनीय रखने की गुजारिश करते हुए पार्टी नेता ने कहा कि आम आदमी पार्टी यदि मजबूती से चुनाव लड़ती है तो कांग्रेस को नुकसान हो सकता है। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much.